दिल्ली की केजरीवाल सरकार के मंत्री राजेंद्र पाल गौतम ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया है। बीजेपी उनके ऊपर आरोप लगा रही थी कि 5 अक्टूबर को दशहरे वाले दिन उन्होंने हिंदू देवी देवताओं का अपमान किया है, हिंदुओं की भावनाओं को आहत किया है और हिंदू विरोधी बातें उन्होंने कही है। असल में बात यह थी कि 5 अक्टूबर दशहरे वाले दिन दिल्ली में एक कार्यक्रम हुआ था, बौद्ध दीक्षा कार्यक्रम ये था। इसमें दिल्ली की केजरीवाल सरकार के मंत्री राजेंद्र पाल गौतम गए थे और वहां पर उन्होंने कुछ प्रतिज्ञाएं ली थी। हालांकि ये प्रतिज्ञा जो है वो कोई नई नहीं थी, आ, आ, लेकिन इन प्रतिज्ञाओं में ये कहा जा रहा था कि मैं आ, हिंदू देवी देवताओं को नहीं मानता, ब्रह्मा विष्णु महेश को नहीं मानता, राम और कृष्ण को अवतार नहीं मानता। तो ये प्रतिज्ञाएं वहां ली जा रही थी। जैसा कि मैंने कहा कि ये कुछ नई प्रतिज्ञाएं नहीं थी, ये वो प्रतिज्ञाएं थी जो 14 अक्टूबर उन्नीस सौ छप्पन को बाबा साहब अंबेडकर ने हिंदू धर्म का त्याग करते वक्त और बौद्ध धर्म स्वीकार करते वक्त ये प्रतिज्ञाएं ली थी। और उसके बाद से सालों से हर साल दशहरे पर ये प्रतिज्ञा लेने का जो है, शपथ लेने का कार्यक्रम जो है वो चलता है। बीजेपी ने यह मुद्दा उठाया कि एक तरफ जब दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल गुजरात में कभी सोमनाथ जा रहे हैं, कभी द्वारकाधीश जा रहे हैं, कभी अपने आप को हनुमान जी का भक्त बता रहे हैं, तो फिर कैसे उन्हीं के मंत्री जो हैं ये कह सकते हैं कि मैं राम और कृष्ण को अवतार नहीं मानता, ब्रह्मा विष्णु महेश को नहीं मानता, गौरी गौरी गणेश को नहीं मानता। तो ये मुद्दा जो है बीजेपी ने उठाया और इस मुद्दे पर एंटी हिंदू छवि जो है आम आदमी पार्टी की बनाने की कोशिश बीजेपी ने की। तो ये जो है, क्योंकि चुनाव है, राजनीति है, तो इसके बाद में जो है राजेंद्र पाल गौतम ने अपना इस्तीफा दिया और ये कहा कि उन्होंने ये कहा कि मैंने कुछ गलत नहीं किया है, वही किया है जो बाबा साहब अंबेडकर ने प्रतिज्ञा ली थी। लेकिन उनका ये कहना था कि बीजेपी इस पर गंदी राजनीति कर रही है, इससे मैं आहत हूं और मैं नहीं चाहता कि, क्योंकि मैं पर्सनल कैपेसिटी पर इस कार्यक्रम में गया था और इसलिए नहीं चाहता कि इसके कारण मेरी पार्टी को या मेरे नेता को ऊपर कोई आरोप लगाया जाए, तो इसलिए मैं जो है इस्तीफा दे रहा हूं। बीजेपी भी पहले यही मांग कर रही थी कि हिंदू विरोधी जो मंत्री हैं अरविंद केजरीवाल के, उनको हटाया जाए।